Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ
घंटा प्रोफेसर साहब, ये जो वीडियो है ये दो चार परसेंट अगर हम प्रोफेसर डॉक्टर को छोड़ दें तो बाकी के लिए पूरी तरह से खरी उतरती है। इसलिए जो लोग ठीक काम कर रहे हैं उनके लिए धन्यवाद है, और जो घंटा प्रोफेसर साहब हैं उनके लिए ये वीडियो समर्पित है। भारत के अंदर सवर्ण समाज यानी S C, S T, O B C के हजारों लाखों के करीब पीएचडी स्कॉलर जो डॉक्टर या प्रोफेसर हो चुके हैं, जो बाबा साहब की बदौलत हुए हैं, और बाबा साहब से पहले एक भी नहीं था, अगर किसी को गुमान हो तो। इनसे समाज बहुत ज़्यादा उम्मीद करता है क्योंकि ये सारे के सारे सौ के सौ परसेंट बुद्धिजीवी माने जाते हैं। अब बुद्धिजीवी की जो कसौटी है भारत में, अगर नाम के पीछे कोई अलंकार है या नाम से पहले कोई अलंकार है, कोई डॉक्टर, कोई प्रोफेसर, कोई पीएचडी, कोई डीलिट, कोई किसी तरह की कोई एमए, तो उसको ये मानते हैं कि ये बाबा साहब की जो तीन शब्द हैं, शिक्षित रहो, संघर्ष करो, संगठित रहो में शिक्षित रहो में आते हैं। इसलिए इन्होंने शिक्षा प्राप्त की है, तो ये अनडाउटली बिना किसी झगड़े के और बिना कोई बुद्धिजीवी का टेस्ट पास किए हुए बुद्धिजीवी हो गए, क्योंकि किसी कॉलेज ने इनको कुछ चार अक्षर रटकर जो इन्होंने लिखे हैं उस पर कुछ कागज़ का टुकड़ा पकड़ा दिया है, उससे बुद्धिजीवी होने का सर्टिफिकेट पूरा इनको मिल गया है। ऐसा समाज मानता है और ये खुद भी सारे ऐसा ही मानते हैं। कागज़ का टुकड़ा मिलने से या डिग्री मिलने से बुद्धिजीवी होने की कोई गारंटी है नहीं। बुद्धिजीवी का जो अर्थ है वो बहुत ऊंचा है। कबीर को आप क्या कहेंगे? कबीर साहब के पास में ना कागज़ है, ना टुकड़ा है, या ना यूनिवर्सिटी है। बुद्ध को आप क्या कहेंगे? पूरी दुनिया के मास्टर हैं, ना कोई कागज़ है, ना टुकड़ा है, ना किसी से डॉक्टरेट है, ना कोई फिलोसफर है, ना कोई फिलोसफी की डिग्री है, ना पीएचडी है। तो ऐसे ही जो लोग बिना कागज़ के टुकड़े के, बिना किसी कॉलेज या यूनिवर्सिटी की मान्यता के काम करते हैं, वो लोग इन बुद्धिजीवियों की नज़र में बुद्धिजीवी नहीं हैं, वो अलग तरह की जीवी हैं।
दरअसल समाज बहुत ज़्यादा उम्मीद करता है कि ये जो डॉक्टर हैं, ये जो प्रोफेसर हैं, ये समाज को कुछ देंगे, कुछ नई दिशा देंगे। मगर ये जब भी कोई कागज़ का टुकड़ा लिखते हैं जिसको रिसर्च पेपर बोलते हैं, या कोई किताब लिखते हैं जिसको ये थीसिस बोलते हैं, या अपनी कोई किताब जिसको ये रिसर्च बोलते हैं, तो आपने अभी तक भी बाबा साहब के बाद में ऐसी कोई किताब नहीं देखी होगी जो सार्वजनिक साधारण हमारे जैसे लोगों के काम आती हो, या जिससे हमारा जीवन बदला हो, या जिसमें जीवन बदलने के कुछ गारंटी हो। वो जो भी ये किताब लिखते हैं या रिसर्च पेपर लिखते हैं, ये इनकी खुद की आत्मसंतुष्टि के लिए होता है और अपनी बिरादरी, यानी कि जो डॉक्टर की, प्रोफेसर की बिरादरी है, उसमें ये एक दूसरे को अपनी विद्वता का सिक्का जमाने के लिए ये काम होता है, या सरकार में वो जमा करते हैं, सरकार उनको तनख्वाह देती है और उसका पैसा मिलता है, आजीविका के लिए करते हैं। तो ऐसी किताबें इनके द्वारा सामूहिक रूप से तो आपको एक भी नहीं मिलेगी। सामूहिक रूप से मतलब है कि ये डॉक्टर, ये जो प्रोफेसर हैं, ये कहीं इनका कोई समण संघ या सामाजिक संघ या S C S T O B C का संघ पूरे देश का ऐसा हो, वो आपको ढूंढे से भी नहीं मिलेगा। और कोई सिस्टम ऐसा नहीं बना हुआ है जैसा कि छोटा सा देश ताइवान है। ताइवान से आप जितनी किताबें मंगाएं, यहाँ से सीडी भेजिए और वहाँ से फ्री में टनों छप के आ जा, आ जाती हैं, टनों यानी कि कंटेनर में छप छप के आती हैं और फ्री आती हैं। तो ऐसा भी कोई सत्तर साल में इन बुद्धिजीवियों ने कोई सिस्टम नहीं बनाया है कि ये अपने समाज को सामूहिक रूप से किताबें बनाकर रिसर्च कर कर दे सकें जो समाज के काम आए। इनकी किताब अगर छपती भी है, ये किताब छपवाते हैं तो उस किताब का चट्टा लगा के उसका फ़ोटो खींच के आपको धमकाने के लिए बार बार फ़ोटो के साथ डालेंगे, ये हमारी किताब है, इसका फ़ोटो देखो। या कोई ऐसा व्यक्ति इनके घर जाता है या मिलने जाता है तो ये उसको दो किताब देकर, एक किताब देकर एक फ़ोटो खिंचवाएंगे और उस फ़ोटो खिंचवा कर कहेंगे देखो ये हमारी किताब है। वो किताबें कौन पढ़ता है, कौन नहीं पढ़ता, क्या फ़ायदा होता है, ये एक अलग रिसर्च का विषय है। दो चार परसेंट इंटरेस्ट लेते भी होंगे जो उन जैसे होंगे, मगर सामान्य लोगों के लिए, सामान्य बच्चों के लिए, सामान्य समाज के लिए, या जो अधिकतर समाज है जो करोड़ों में है, उसके लिए उसमें कुछ नहीं है। क्योंकि ये जो बुद्धिजीवी लोग हैं या जो डॉक्टर घंटा प्रोफेसर हैं, इनका मामला बिल्कुल अलग है।
इनका कोई अपना मंच नहीं है। दरअसल ये दूसरों के मंच पर बोलते हैं। ये कभी लोगों के पास नहीं जाते क्योंकि ये अपने को लोगों से अलग मानते हैं। इनका भाषा अलग होती है, इनकी भाषा जटिल और गूढ़ हो जाती है, जो आम लोगों की समझ में नहीं आती। इनका पहनावा अलग सा हो जाता है, इनका रहने का स्टाइल थोड़ा अलग सा हो जाता है और इनका जो व्यवहार है वो पूरी तरह से अलग होता है। किसी सभा में आप जाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये व्यक्ति जो अलग व्यवहार का है, ये क्या है और क्या नहीं है। ये जानते हैं कि आयोजक की एक मजबूरी है, क्योंकि आयोजक को कुछ ऐसे लोगों की बीमारी लगी हुई है बुलाने की जिनके आगे पीछे नाम के पीछे अलंकार हों। तो ऐसे व्यक्तियों को आयोजक बुलाता है और वो इसलिए बुलाता है कि कुछ लोगों की जो मान्यता पूरे समाज में है बुद्धिजीवी की, उनको बुलाएगा तो वो भी बुद्धिजीवी की श्रेणी में आ जाएगा कि भाई मेरा बुद्धिजीवियों के साथ उठना बैठना है, मेरे कहने पे इतने आ गए, मेरे कहने पे ये आ गए, मेरी उनसे जान पहचान है, तो लोग उसको भी बुद्धिजीवी का दर्जा देंगे, तो उसकी भी इज्जत करेंगे। इस लालच में, इस मजबूरी में उनके हाथ पैर जोड़ता है, उनको बुलाता है। ये बात डॉक्टर प्रोफेसर घंटा जानता है, इसलिए पूरी कीमत वसूल करता है। आने जाने का खर्चा अधिकतर लोग लेते हैं, होटल बढ़िया लेते हैं, खाने पीने का लेते हैं और स्टाइल भी पूरी करते हैं। और वहाँ क्या कहना है, क्या कहना, क्या कहना चाहिए समाज के लिए, क्या है क्या नहीं है, ये बहुत कम लोग जानते हैं। अधिकतर लोग मैं, मैं, मेरा, मेरा, यानी कि वो आत्म प्रशंसा, मेरी ये किताब, मैंने ये कहा, मैंने ये देखा, मैं ये, या फिर कुछ नहीं आएगा तो वो एक रट्टा मार के जाएगा, या फिर बाबा साहब तो हैं ही, बाबा साहब ने ये कहा, बाबा साहब ने वो कहा। मगर उस टॉपिक पर, उस बात पर जिन लोगों ने बुलाया है वहाँ की पृष्ठभूमि पर मेहनत करके जाने वाले बहुत कम लोग हैं, थोड़े से लोग हैं जिनको वहाँ का फ़ायदा होता हो। इस तरह का इनका व्यवहार होता है। एक सबसे जो दुखदाई बात है वो ये है कि ये डॉक्टर Ambedkar के अनुयायी नहीं हैं, ना ही ये डॉक्टर Ambedkar के भक्त हैं। ये डॉक्टर Ambedkar को आजीविका के लिए इस्तेमाल करते हैं। जब इनकी आजीविका पे कोई दिक्कत आती है तब इनको डॉक्टर Ambedkar याद आते हैं, तब महापुरुष याद आते हैं, तब ये इकट्ठे होते हैं। क्यों नहीं है ये डॉक्टर Ambedkar के अनुयायी और ये डॉक्टर Ambedkar के भक्त या उनके कार्यकर्ता? क्योंकि डॉक्टर Ambedkar का जो सिद्धांत है, शिक्षित रहो, संगठित रहो और संघर्ष करो, में ये मानते हैं कि हमने डिग्रियां ले ली, वो तो हमने शिक्षित हो गए हम, अब हमसे बड़ा कोई डॉक्टर Ambedkar का अनुयायी है नहीं। देखो, डॉक्टर Ambedkar के पास में सोलह डिग्री और हमारे पास में चार डिग्री, तो एक बटे चार तो हम हैं ही, कंपैरिजन करते हैं। मगर डॉक्टर Ambedkar ने जो सिद्धांत दिया है, क्योंकि हम शिक्षा की बात ना करें वो तो अलग तरह की शिक्षा है, डॉक्टर Ambedkar का जो सिद्धांत है संगठित रहो, उसका ये पालन नहीं करते। इनमें आपस में आप बहुत बड़ी बड़ी फूट देखेंगे, इनका कोई संगठन नहीं देखेंगे।
चूँकि समाज इनको बुद्धिजीवी मानता है तो समाज को ये सोच और उम्मीद रहती है और शायद समाज ये समझता है कि ये सारे इकट्ठे हैं, ये सब एक साथ हैं। समाज को ये जान के बड़ा दुख होगा कि इनके ना कोई एसोसिएशन है, ना ये इकट्ठे हैं, ना ऑल इंडिया का इनका कोई कॉन्फ्रेंस होता है, ना ऑल इंडिया की इनकी कोई संगठन है, ना इनकी वन वॉइस है, ना इनका कोई एजेंडा एक होता है, ना ही इनका कोई एक सिस्टम है। ये सारे बिखरे पड़े हैं, बिखरे पड़े हैं, बिखरे पड़े हैं और इतने टुकड़ों में बिखरे पड़े हैं जितनी संख्या में ये खुद हैं। इसलिए इन बुद्धिजीवियों को बुद्धिजीवी कहना थोड़ा सा गलत होगा। बुद्धिजीवी तब कहिए जब एजुकेशन लें दुनिया को पढ़ाने के लिए और जब इकट्ठे हों दुनिया को बताने के लिए कि देखो हमने बाबा साहब की बात मानी है, और जब संघर्ष का रास्ता दिखाएं इकट्ठे होकर, तब इनको बुद्धिजीवी कहना चाहिए। खाली डिग्री ले ली और आपने उनको मंच पे बुला लिया, आपकी मजबूरी है कि आपको खुद को बुद्धिजीवी कहना है, मगर इससे समाज का कोई फ़ायदा होता दिखाई दिया नहीं अभी तक, और ना ही समाज को कुछ मिला है अभी तक। दो चार पाँच परसेंट लोग कह सकते हैं, एक आध परसेंट कह सकते हैं, कुछ लोग गिनती पे कह सकते हैं जो थोड़े बहुत ठीक हैं और कोशिश कर रहे हैं। अधिकतर लोगों की तो दौड़ ही राज्यसभा तक है, क्योंकि जब ये कहीं सभा में बुलाए जाते हैं या जाते हैं तो ये पीछे नहीं बैठ सकते, या तो ये बिल्कुल आगे बैठेंगे, और अगर आपने इनको ऊपर नहीं बुलाया और मंच पे इनका भाषण नहीं कराया और इनके अनुसार भाषण नहीं होने दिया या आपने इनका भाषण बीच में रोक दिया, तो ये आपके जन्मजात दुश्मन हो जाएंगे। इनको जो कहना है वही कहेंगे। और ये जो विचार देते हैं ये आम विचार से बिल्कुल विपरीत विचार होता है, और उसके लिए लड़ने मरने को भी तैयार रहते हैं कई बार तो, कि जो उन्होंने कहा है, जो पढ़ा है वो सही है। ये जो पढ़ के लिख के आते हैं ये भूल जाते हैं, वो किताबें तो किसी और की लिखी हुई हैं जिनके पढ़े लिखे पर ये पूरी तरह से झगड़ा कर रहे हैं। ये जब किसी सभा में जाते हैं तो वहाँ कोशिश करते हैं कि सारी सभा इनके कब्जे में आ जाए। इन्हें इस बात से कोई मतलब नहीं है कि आयोजक ने सभा क्यों बुलाई है, क्या उद्देश्य है, बाकी लोग और भी हैं या नहीं हैं, इनको सिर्फ मैं और मेरा दिखाई देता है। कई बार स्थिति बड़ी और ख़राब भी हो जाती है। और सारे के सारे जितने भी ये हैं, क्योंकि जितने भी ये बुद्धिजीवी डॉक्टर प्रोफेसर घंटा हैं, इनके पास एक प्रिविलेज है कि ये नौकरी में रहते हुए चुनाव लड़ सकते हैं, तो इसलिए ये ट्राई करते रहते हैं कि कहीं कहीं एमएलए बन जाएं, कहीं काउंसलर बन जाएं, और अधिकतर की दौड़ राज्यसभा तक है। तो राज्यसभा तक जाना है क्योंकि ये पब्लिक को फेस नहीं कर सकते, लोकसभा के बारे में सोचते नहीं हैं। लोकसभा में जाने के लिए तो पब्लिक के पास जाना पड़ेगा, हाथ पैर जोड़ने पड़ेंगे, पब्लिक से रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी। और एक बुद्धिजीवी आदमी, एक पीएचडी आदमी, एक प्रोफेसर आदमी पब्लिक से क्या लेना देना उसका? काहे की पब्लिक? होंगे कोई बाबा साहब, हम तो पढ़ लिख के यहाँ बने हैं, इस एटीट्यूड की वजह से ये राज्यसभा की ही सीट में जाते हैं, ऐसा अमूमन देखा गया है और इसको आप समझ सकते हैं। ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि समाज को अपने पैरों पे खड़े हो जाना चाहिए, समाज को बुद्धिजीवियों की तरफ नहीं देखना चाहिए और इनको बुद्धिजीवी घोषित भी नहीं करना चाहिए। हर व्यक्ति बुद्धिजीवी है। जो डॉक्टर Ambedkar की जय भीम करता है, जो डॉक्टर Ambedkar की जय जयकार करता है, जो डॉक्टर Ambedkar के जलसे में जाके खड़ा होता है, जो डॉक्टर Ambedkar के जलसे में जाके पैसा देता है, जो बुद्ध की बात को मानता है, जो बुद्ध की बात को चलता है, जो चार लोगों से बात करता है, चार लोगों को सिखाता है, चार लोगों को कुछ ना कुछ बताता है, जो लोगों को ध्यान से सुनता है और जो आजीवन इसमें लगा रहता है, वो हर आदमी बुद्धिजीवी है। इसलिए इनको डिग्री वाले में सर सुरखाब के पर नहीं लगे हुए हैं कि सुरखाब का पर लगा है और ये बुद्धिजीवी हो गया, उसको सर पे बैठाना बंद करें, इससे बड़ा फ़ायदा होने वाला है। उसका फ़ायदा ये होगा कि जब आप इनको सर पे नहीं बैठाएंगे तो ये हो सकता है कुछ आपके लिए करें, पहली बात। दूसरी बात यह है कि आपका टाइम और पैसा बचेगा। और तीसरी बात यह है कि आप इनके भरोसे नहीं रहेंगे, क्योंकि ये तो खुद आपके भरोसे हैं। अगर आप इनको मंच पर ना बुलाएंगे तो ये अपनी विद्वता कहाँ दिखाएंगे? और लोग इनको, जो जनरल वाले लोग इनको सुनते नहीं, एक आप ही लोग हैं जो उनको मंच पर बुला के इनको मान्यता देते हैं कि ये बुद्धिजीवी है, ये विद्वान है। अगर आप इनको नहीं बुलाएंगे तो ये आपके पीछे पीछे दौड़ेंगे, तब शायद स्थिति संभल जाए। और सबसे बड़ा जो फ़ायदा, आप जब इनको छोड़ देंगे तो आप खुद बुद्धिजीवी हो जाएंगे, खुद अपने पैरों पर खड़े हो जाएंगे, खुद आपकी बुद्धि खुल जाएगी, आप किसी के ऊपर रहेंगे नहीं, आप के अंदर आत्मबल आ जाएगा, आप सोचना शुरू कर देंगे, आप लिखना शुरू कर देंगे, आप पढ़ना शुरू कर देंगे, आप बोलना शुरू कर देंगे, तो फिर आप समस्या का अच्छी तरह से समाधान भी ढूंढ लेंगे और फिर बाबा साहब आपको अच्छी तरह से दिखाई देना शुरू हो जाएंगे। और जब बाबा साहब आपको अच्छी तरह से दिखाई देना शुरू हो जाएंगे तो फिर हम शायद जीत जाएं। इसलिए बाबा साहब 18 मार्च को आगरे में रोए थे कि पढ़े लिखे लोगों ने धोखा दिया है, क्योंकि पढ़े लिखे लोग अलग तरह की दुनिया में जा चुके हैं, वो अलग तरह की दुनिया उनको कैद करके बैठी हुई है, उनको खतरा नहीं दिखाई देता, उनको नहीं दिखाई देता कि अगर समाज मर जाएगा तो तुम भी मर जाओगे, तुम सारे बुद्धिजीवी समाज की वजह से हो, समाज खत्म हो जाएगा तो तुम्हें बुद्धिजीवी कौन कहेगा, इतनी भी अकल नहीं है तो फिर काय का बुद्धिजीवी, फिर तो वही है घण्टा प्रोफ़ेसर साहब। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि sangha शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि sangha शरणं गच्छामि।
साधु साधु।